नमस्कार दोस्तों जिके संसार में आप सभी का स्वागत है आज किस वीडियो सेशन में हम सब परिक्षाओं में बार बार पुछी जाने वाले समान निग्यान के महत्पून प्रस्ण और उत्रकों डिसकस करेंगे जो कि आपके सभी परतियोगी परिक्षाओं के लिए काफी म महत्पून होगा तो अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा जिससे कि सभी वीडियो की नुट्विकेशन आप तक पहुँँ सकेगी और वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों क कि पुत्री थी किसकी पुत्री थी इल्दुत्मिस्की और माता का नाम था कुतुब बेगम अगर हम रजिया सुल्तान की साही नाम का बात करें तो था जलालत उद्दीन रजिया और समाने था हम सब रजिया सुल्तान के नाम से जानते हैं उसके बाद अगला प्रसन है कि प समराज की विजाई हुई थी और याद रखिएगा इसमें जो छेत्रिय बदला हुए थे वो हुआ था दिल्ली सल्तनत पर मुगलों का कब्जा कांच नौमबर 526 में जो हुई थी पानी पत की पहले लाई उसके बाद दूसरी लाई हुई थी पांच नौमबर 1556 को इसमें जो लड़ाई हुई थी वो बैरमखा और हेमू के बीच खुआ था बैरमखा जो था और हेमू जो था ओ आदिलल सा सूर का सेनापती था लेकिन तीसी लड़ाई जो हुई थी वो मराठा और अहमद सा अबदाली के बीच लड़ी गई थी लेकिन कौन से वर्स में पानेपत के तीसी लड़ाई हुई थी आप हमें कमेंट करके बताएंगे नटराज की परसिद कांच से परतीमा किस का सुन्दर उदाहरन है तो है चोल कलागा ठीक है किसका चोल कलागा पिंक सिटी जयपूर को किस ने अस्थापित किया था? तो एक किया गया था स्वाई जयसिंग के द्वारा और याद रखिएगा पिंक सिटी जयपूर जो है राजस्थान का कैपिटल है इसी को आप मेंसें जरूर कर लिजेगा नालंदा विश्विध्याले विश्येस रुप से किस विशय में विद्या का महान केंदर हुआ करता था तो था बौध धर्म पहली बार बौध परिसर कहां पर आयोजी थुई थी तो था राजगीरी में जो कि अभी राजगीर के तौर पे जाना जाता है हर सरीतर के लेखा कौन है तो है वानवर्ट ठीक है वानवर्ट किसके समकालीन थे आप हमें कमेंट बौक्स में बताएंगे भारत का सबसे बड़ा प्रानी उद्यान कहां है यह है कुलकाता में वेस्ट बेंगॉल में महादेव देशाई किसके सचिव थे तो वह थे महात्मा गांधी के याद रखेगा महात्मा गांधी के जो सचिव थे वो थे महादेव देशाई कौन सा देश हीरो ठीक है जो हीरा होता है उसकी कटाई के लिए परसीद है तो है नीदर लैंड ठीक है नीदर लैंड जो है ही को बार द्वीपु समों भारत में सबसे ज़्यादा नमग का ऐ runs कौन donation होता है तो होता है गुजरात में और सबसे लंभी जो समुदूलित टठ है हमारे देश का वं कुजरात में है हिं माली पर्वत की सबसे उंची चोटी कहां है तो हे निपाल में मौंट एव्रेष्ट जो है सबसे उंची चोटी है हिमाले का और यह कहां पर है निपाल में और हमारे देश का जो सबसे उंची चोटी है वो कौन सी है कंचन जंगा डिग बोई तेल चित्र किस राज में इस्थी थे तो है असाम में अब देखिए अगला प्रसन कहा रहा है कि नीती आयोग के प्रथम अध्यक्ष कौन थे तो जैसा आप जानते हैं कि नीती आयोग का जो फॉर्मेशन हुआ जो अस्तित्व में आया वो 2015 में आया और इसके पहली योजना आयोग के तौर पर कारे कर रहा था तो योजना आयोग के जैसा ही है तो योजना आयोग के अध्यक्ष होते थे हमारे देश के प्रधान मंत्री तो इस नाते ही नीती आयोग के भी अध्यक्ष जो है प्रधान मंत्री होते है तो है नरेंदर मोदी क्योंकि जब नीती आयोग का फॉर्मेशन हुआ तो उस वक्त प्रधान मंत्री नदी दोवारा सिंचित छेत्र जो होता है वो क्या कहलाता है तो यह द्रोनिका कहलाता है यानि कि बेसीन कहलाता है इसी को आप मेंसन किजेगा कि नदी दोवारा सिंचित छेत्र क्या कहलाता है तो बेसीन कहलाता है किस देश में ओद्योगी करांती सबसे पहले सुरू हुई तो अदेश है इंग्लेंट अर्थ सास्र का पिता किसी कहा जाता है यह कहा जाता है एडम स्मीत को राश्टी यह एकताप परशित की अध्यक्षता कौन करते हैं तो यह करते हैं परधान मंत्री तो सभी क्वेशन्स काफी इंपॉर्टेंट है United Kingdom यानि Great Britain में कैसा सासन है तो है एकात्मक सासन किस राजी की विधान सभा के सदस्यों की अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है किसी भी राजी के जो विधान सभा है उसकी सदस्यों के अधिक्तम संख्या कितनी हो सकती है तो हो है 500 और सबसे ज़्यादा जो संख्या है आपका कह पर है तो यह है यूपी में कितनी है आप कमेंट करके बताईएगा यूपी बिधान सभा में कितने सीटे हैं किस भारतिये ने भारत और पाकिस्तान दोनों के उच्तम नागरिक प्रुसकार प्राप्त किये हैं तो है मुरार्जी देशाई याद रखेगा भारत के ओ सक्स जिन दियाना और पंजाब दोनों का सभूत्त रूप से कैपिटल हैं किस विटामिन में कोबाल्ट पै को बिटामिन वी टूव बिटामिन वी टूव का रॉसाइनिक नाम क्या है कमेंट करके आप पताएंगे डैनामार्ट में मुख्य रूप से या पाय लेनी है और जो questions का मैं answer पूछ रहा हूं देनी है comment box में electron volt किसका मात रख है तो यह उर्जा का ग्रामीन विकास संस्थान कहां इस्तित है तो यह है है धराबाद में और हैधराबाद जो है तेलंगाना का capital है और याद रखेगा एक जो बहुत important है कि 29 राज बना था तेलंगाना लेकिन जम्मु कासमीर जब से केंदसासित प्रदेश बना है तब से 28 राज जी हो गया है हमारे देश का ठीक है कब बना है 2014 में आंदर प्रदेश से अलग होकर ध्वानी किस रूप में यात्रा करती है तो यह करता है अनुधैर तरंगती में महा नदी और काविरी नदी जो है वह जिस ओर बहती है वो दिशा है पूर्व दिशा अंग्रेजु ने भारत में सर्थॉमस रो को किसके सासनकाल में भेजा था तो अथे जहांगीर कौन सा राज सदा बहार चंदन के लिए परसिद है तो हमने आपका बताया था कि चंदन का जो व्रिच पाया जाता है या लकड़ी का उत्पादन होता है करनाटक में होता है करनाटक is the right answer वीत आयो की निक्ती कौन करता है तो यह किया जाता है राश्टपती के द्वारा ठीक है finance commission के जो निक्ती होती है वो राश्टपती के द्वारा होता है गुजराद के किस अस्थान पर हरपा की सबयता के आउसेस मिले थे तो है लोथल कब हुआ था अगर आपको पता है कमेंट करके बताईएगा किस मुगल समराथ ने स्री नगर में स्थित साली मार बाग बनवाया था तो वह बनवाया था साजहाने ठीक है जो स्री नगर में इस्तित है साली मार बाग जो काफी फेमस है आप जानते हैं इसको बनवाया था साह जहाने अकबर के दरबार में सरवातिक परसीद हिंदी कवी कौन थे तो अथे अब्दुरहेम खाने खाना भारत के पच्छी में कौन सा प्रायदीप है तो है अरब प्रायदीप त्रिसूल किस प्रकार का पच्छे पास्त्र है तो याद रखेगा ये भूमी से वायूद में मार करने वाली पच्छे पास्त्र है नेताजी सुभास रास्टी ये खेल संस्तान कहां परिस्तित है तो ये है पटियाला में है क्लियर चरी वीत विध्य कहां पेस किये जा सकते हैं तो एक यवल लोक सभा में पेस होता है करक रेखा और मकर रेखा के बीच कौन सा कटी बंध पाया जाता है तो है उसन कटी बंध है ठीक है अगर आपसे पूछा जाए करक रेखा और मकर रेखा के जो बीच का कटी बंध है तो है उसन कटी बंध पेड उड़ा का कैसा सुरोत है तो है नविकर्निये उड़ा का याद रखिएगा भारतिये पेट्रॉलियम संसान कहा परिस्ति थे देहराधून में और देहराधून जो है उतराखंड का कैपिटल है अगला प्रसन देखिए, सुस्क सेल का जो एनोड होता है, वो किसका बना होता है, गरिफाइट का, और गरिफाइट क्या है, कारवन का सुद्तम रूफ है फ्यूज के तार की प्रकिर्ति कैसी होती है, तो ये परतिरोध और निम्न द्रोवनांक होता है किसीज का बना होता है, फ्यूज का तार होता है, किसीज का बना होता है, आप हमें कमेंट करके बताएंगे तरल्पदार्थ का घंटो कम करने पर क्या होता है, तो एक कम हो जाता है, ठीक है, किसी तरल्पदार्थ का घंटो जो है, वो कम करने गर्म करने पर क्या होगा, कम हो जाएगा, नाभकिये रिएक्टर में इंधन का काम कौन करता है, यूरेनियम करता है, काफी आसान है आपके लिए बहुत से लोगों काफी आसान लग रहा होगा लेकिन ड्रिविजन के तौर पे आप इसे जरूर देखिएगा भुमद्य सागर की कुंजी के रूप में किसे जाना जाता है तो है जिब्राल्टर ठीक है भुमद्य सागर की कुंजी के रूप में हम जानते हैं जिब्राल सम्मिधान की संकलपना का उदभव सबसे पहले कहा हुआ था तो हुआ था ग्रेट ब्रिटेन में तो आप चाहे तो अस्प्रिन सौट भी ले सकते हैं क्वेशन्स का अकबर द्वारा बनाये गए उपासना भवन का क्या नाम था तो था इबातत खाना चावल का सबसे बड़ा उत्पात के देश कौन है तो है चीन और हमारा देश आता है दूसरे पोजिशन पर संसद में तीन दसक पुस्तक के लेखा कौन है तो है अटल भी आरी वाजपई और इनको 2014 में क्या दिया गया था भारत रतन ठीक है तो इस तरह से जो इंपॉर्टेंट क्वेशन से कंप्रिट होते हैं आई वीस कि आप सभी को पसंद आया होगा तो एक लाइक आप जरूर कीजेगा और अपने दोस्तों के साथ सेर कीजेगा मिलेंगा आप सभी के साथ नेक्ष वीडियो में तब तक के लिए थैंक्स पो वचिंग